प्रादिस केग्स काम दो तीन बार सोच समझकर करते थे दूसरी और पिंको थोड़ा लापरवा था एक बार पिंको बिल्लू और नीलू के पास आकर बोला ओ बिल्लू नीलू आज हमें आम के खेत में जाना था ना बोल गये अरे हाँ मैं तो भूल ही गया लेकिन उस खेत तक पहुँशने के लिए वन को पार कर जाना है न अरे केवल वही नहीं वहाँ पे बहुत सारे जंगली जानवर भी है नहीं भै नहीं मैं नहीं आ सकता मुझे डर लगेगा अरे यार, वहाँ कोई जंगली जानवर नहीं है लोग हर रोज उसी रास्ते से आते जाते हैं चलो ना चलते हैं पिंकू, लेकिन मैंने अपने माबाबू को नहीं बताया जब तक हम वापस आएंगे शाम हो जाएगी हम कभी और जाएंगे ओफो, क्या तुम सब कुछ माबाबू को बोल की करते हो क्या अगर तुम उनसे पूछोगे तो वे तुम्हें अनुमती नहीं देंगे चलो हम जल्दी चलते हैं ठीक है, ठीक है परन्तु, अगर कुछ भी गडबड हुआ तो हमें एक दूसरे की सहायता करनी पड़ेगी किसी को भी पीछा नहीं चोड़ेंगे ठीक है ना? अच्छा अच्छा, ठीक है अब चलो तो सही तीनों दोस्त बन के फीतर चल पड़े लेकिन सब को डर लगी थी क्योंकि बच्पन से वे सब एक भयानक जानवर की कहानी सुनते आये हैं जो इसी वन में रहा करता था थोड़ा आगे चलते ही अच्छानक से उनको एक तेज आवाज सुनाई दी तीनों जट से रुग गए और आसपास देखने लगे कि ये आवाज आई कहां से अच्छानक से मुड़कर देखा तो उनके पीछे था एक बड़ा सा भालू तीनों भै भीत होकर वहां से भागने लगे और एक पेड़ के पीछे चुप गए है भगवान भालू आ गया अब क्या करें पिल्लू, नीलू, इस पेड़ को चड़ने में मेरी साहाता करो उपर जाने की बाद मैं तुम दोनों को खीच लूँगा जैसा पिंको ने कहा, वैसे ही बाकी दोनों ने किया पिंको, अब तुम अपना हाथ दो अरे, अपना हाथ क्यों नहीं दे रहे हो? जल्दी, भालू आ रहा है, जल्दी करो वैसे यहाँ एक ही बैठ सकता है तुम लोग कहां बैठोगे? बिल्लू और नीलू को पिंको के ऐसा बोलने पर समझ ही नहीं आया भालू और पास आने लगा मेरे दोस बिल्लू, अगर हम जमीन पर पढ़कर मरने का नाटक करें, तो भालू शायद हमें कुछ नहीं करेगा हाँ बिल्लू, आप यहीं करेंगे दोनों लड़की जमीन पर पढ़ गए और हिले बिना मरने का नाटक किया भालू लड़कों के पास आया और उनको सूमने लगा दोनों को मरा हुआ समझ की भालू वहां से चला गया अरे वाह, तुम दोनों ने अच्छे से भालू से चुटकारा पा लिया बड़े भागेशाली हो कि भालू ने तुम लोगों को खाया नहीं हाँ, बाल बाल बच गये लेकिन नीलू, भालू तुम्हारे बहुत पास आया था ना उसने तुम से कुछ कहा क्या हाँ, उसने बोला कि तुम जैसों से दोस्ती कभी नहीं करना मैं तुम से अब कभी बात नहीं करूँगा पहले तुम मुझे नीचे उतारने में मदद करो नहीं पिंकू, भालू ने बोला कि तुम जैसों की सहाता करने में कोई लाब नहीं हाँ, तुम वहीं बैटना अब, हम गाव वापस जा रहे हैं दोनों बहुत निराश और गुसा होकर वहां से चले गए इंको अकेले पेड़ की उपर बैट कर बस उनको देखता रहा